नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है मानव की आर्थिक गतिविधियाँ, Human Economic Activities. इससे पहले के टॉपिक में, पहले के वीडियो में हमने मानव की आर्थिक क्रियाओं का, का वर्गीकरण किया था और उसमें हमने मानव की आर्थिक क्रियाओं को पांच वर्गों में विभाजित किया था। तो आज हम जो पांच मानव की आर्थिक गतिविधियां उनमें पहली आर्थिक गतिविधि जो है प्राथमिक क्रियाएं, इस प्राथमिक क्रियाओं पर चर्चा करेंगे और उसमें शामिल जो छह आर्थिक क्रियाएं थी जिनमें आखेट, वन उपजों का एकत्रीकरण, पशुचारण, कृषि, खनिज खनन, तो इन जो एक्टिविटी, ये जो एक्टिविटी थी जो प्राथमिक क्रियाओं में शामिल है उन पर हम आज चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं भोजन एकत्रीकरण और आखेट के बारे में, Food Geathering And Hunting. भोजन एकत्रीकरण, भोजन एकत्रीकरण और आखेट मानव जाति के सबसे प्राचीन जीवन निर्वाह व्यवसाय हैं। यानी मनुष्य इस पृथ्वी पर अवतरित होने के बाद सबसे पहले इसी प्रकार के व्यवसाय में लगा था, यानी भोजन एकत्रीकरण और आखेट करना उसने प्रारंभ किया। और ये जो क्रिया है, ये क्रिया जो आदिम जातियां हैं वो अपने भोजन, आवास, वस्त्र, इन सभी आवश्यक आवश्यकताओं के लिए करती हैं और उनकी ये जो आवश्यकताएं हैं ये जंगलों और जंगली पशुओं पर निर्भर है। यानी ये जितना भी एकत्रीकरण और आखेट का कार्य है ये प्राकृतिक जो जंगल है, प्राकृतिक वन जो है, वनस्पति जो है उन पर और जो जंगली जीवन है, जंगली पशु जो है, पशु पक्षी, उन पर निर्भर करते हैं। इस व्यवसाय में लगे आदिम जनजातियों का पूरा परिवार ही इसी प्रकार की गतिविधियां करता है। यानी जो आदिम जनजातियां हैं उनका पूरा परिवार भोजन एकत्रीकरण और आखेट जैसे कार्यों में ही संलग्न है। और ये जो व्यवसाय है मानव और पर्यावरण के मध्य साधारण व प्रारंभिक सामंजस्य का द्योतक भी है। यानी मनुष्य अपनी उत्पत्ति के बाद सबसे पहले उसने यही व्यवसाय प्रारंभ किया था, तो ये आज भी अपने मूल रूप में मौजूद है। तो ये प्रारंभिक सामंजस्य को प्रदर्शित करता है।
लेकिन ये भी सच है कि इस प्रकार के जो व्यवसाय हैं, ये बहुत ही कम जनसंख्या के भरण पोषण की क्षमता रखते हैं। इस कारण से ये जो व्यवसाय है, विरल जनसंख्या वाले क्षेत्रों में ही किए जाते हैं। खास करके जो घने वन प्रदेश है, घने जंगल प्रदेश हैं, उन क्षेत्रों में जनसंख्या का बसाव कम होता है तो उन्हीं क्षेत्रों में इस प्रकार के व्यवसाय प्रचलित हैं। भोजन एकत्रीकरण और आखेट व्यवसाय में जो संलग्न आदिम जनजातियाँ हैं, उनमें कौन कौन सी हैं? दक्षिणी अमेरिका में अमेजन बेसिन में जो अमेरिंड्स है, जैसे जीवारो, यागुआ, इस प्रकार की जनजाति है जो इसी प्रकार के कार्य में लगी हुई है। मध्य अफ्रीका में कांगो जायरे बेसिन के पिग्मी जो हैं वो भी भोजन एकत्रीकरण और आखेट का कार्य करते हैं। मलाया के सेमांग और सकाई जो हैं उनका भी प्रमुख आर्थिक व्यवसाय भोजन एकत्रीकरण और आखेट है। इसके अलावा न्यूगिनी के पपुअंस और बोर्निया के पुनान जो है वो भी इसी कार्य में लगे हुए हैं। कालाहारी के बुशमैन, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया की आदिम जो जातियाँ हैं ये सभी इसी प्रकार के यानी भोजन एकत्रीकरण और आखेट जैसे कार्यों में लगी हुई है और इसी से अपना जीवन यापन कर रही है। इसके अलावा अर्जेंटीना और चिली के याहगन जो जाति है वो कनाडा और यूरेशिया के टुंड्रा प्रदेशों के जो एस्किमो लोग हैं वो भी इसी प्रकार का कार्य करती हैं। और साइबेरिया के उत्तरी भागों में रहने वाले सेमोइड, ओस्तयाक, तुंगू, याकूत, युकाधीर, चुकची, ये जो जनजातियाँ हैं ये जनजातियाँ भी इसी आखेट और भोजन एकत्रीकरण के कार्यों में लगी हुई है। अगर हम इन प्रदेशों की जिसमें कि ये लोग रहते हैं और इस प्रकार का ये कार्य करते हैं, यहाँ की कुछ दशाओं के बारे में बात करें, भौगोलिक दशाएँ या जलवायु दशाओं के बारे में बात करें, तो जलवायु की दृष्टि से ये प्रदेश कठोर परिस्थितियों वाले क्षेत्र हैं। या तो ये अति आर्द्र हैं, या फिर ये अति शुष्क हैं, या ये अति शीतल प्रदेश हैं। जैसे एस्किमो लोग हैं या साइबेरिया के जो लोग हैं, ये लोग कठोर शीतल जलवायु में रहते हैं और बुशमैन जो है वो मरुस्थलीय क्षेत्रों में निवास करते हैं और पिग्मी या अमेजन की जो जनजातियाँ हैं वो अति आर्द्र जलवायु में निवास करती है। तो उस परिस्थिति में कठोर जलवायु दशाएँ होने की वजह से कृषि कार्य यहाँ संभव नहीं है और इसी वजह से ये लोग वन उपजों का एकत्रीकरण और आखेट जैसी क्रियाएँ करके अपना जीवन यापन करते हैं।
इन आदिम जातियों की अगर हम कुछ विशेषताओं के बारे में बात करें, इनके सामाजिक ढांचे के बारे में या इनकी जो शारीरिक विशेषताएं हैं या फिर इनके भोजन के ढंग हैं, इनके रीति रिवाज है, परंपराएं हैं, उनके बारे में यदि हम बात करें तो इन आदिम जातियों का सामाजिक ढांचा जो है वो अति आदिम दशा में ही मौजूद है। यानी सामाजिक ढांचे नाम का इनमें कोई ज्यादा महत्व नहीं होता और ये सामाजिक दृष्टि से उतने ज्यादा संगठित भी नहीं होते। तो अति प्राचीन दशा में मौजूद है, जिस दशा में मानव ने इस पृथ्वी पर अपना प्रारंभिक जीवन प्रारंभ किया था। भोजन की यदि बात करें तो ये जो लोग हैं ये सर्वभक्षी होते हैं, यानी ये फल सब्जियां भी खाते हैं तो दीमक चींटी से लेकर हाथी तक के शिकार करके उनका मांस भी खाते हैं, तो ये सर्वभक्षी हुआ करते हैं। एकत्रीकरण का जो कार्य है ये बच्चे और स्त्रियां सभी मिलकर करते हैं, जबकि शिकार का कार्य जो है वो पुरुष लोग किया करते हैं। तो ये भोजन की तलाश में घुमक्कड़ जीवन व्यतीत करते हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं और भोजन जहां मिलता है वहीं पर कुछ टाइम रुक कर ये एकत्रीकरण का कार्य करते रहते हैं। इनके वस्त्र, अस्त्र शस्त्र, औजार, आभूषण, ये सब के सब जानवरों की खाल, उनकी हड्डियां या वृक्षों के जो विभिन्न भाग हैं उनसे बने होते हैं। यहाँ तक कि इनके आवास भी जो हैं वो या तो गुफाएं होती हैं या ये पेड़ों की टहनियों पर अपनी आवास बनाकर रहते हैं। स्वास्थ्य और भोजन की दृष्टि से इनकी दशा जो है बड़ी ही दयनीय होती है, क्योंकि ये जो लोग खाते हैं वो अशुद्ध होता है और कई दिनों का पड़ा हुआ खाना भी ये खा लेते हैं, उस वजह से इनका भोजन जो है वो भी शुद्ध नहीं होता और इनका स्वास्थ्य भी कमजोर रहता है। तो ये इनकी कुछ चारित्रिक विशेषताएं हैं इन लोगों की। अब हम बात करते हैं भोजन एकत्रीकरण और आखेट में लगे हुए जनजातीय समूह के बारे में। तो भोजन एकत्रीकरण और आखेट में लगे हुए जो जनजातीय समूह हैं उनमें भूमध्य रेखीय जो ब्राजील है, यानी दक्षिण अमेरिका के अमेजन बेसिन है, उसमें बोरो जातीय समूह जो है वो पूरा इसमें लगा हुआ है। इसके अलावा भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में ही अफ्रीका के जो पिग्मी समूह के जो लोग हैं वो भी इसी में लगे हुए हैं। भूमध्य रेखीय जो मलाया है उसके सेमांग और सकाई जो है वो भी भोजन एकत्रीकरण और आखेट का कार्य करते हैं। इसके अतिरिक्त भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में ही न्यूगिनी और फिलीपींस के एटा व पपुअन्स जो हैं वो भी इसी प्रकार की गतिविधि, आर्थिक गतिविधि में संलग्न है। कालाहारी में रहने वाले बुशमैन और जो साइबेरिया का क्षेत्र है या कनाडा का उत्तरी क्षेत्र जो है या यूरोप का उत्तरी क्षेत्र जो है, वहां रहने वाले जो एस्किमो जातीय समूह हैं वो भी इसी प्रकार की गतिविधि करते हैं। सेमोइड्स हो गए, लैप्स, चुकची, तुंगू, याकूत और एस्किमो जो है ये भोजन एकत्रीकरण और आखेट जैसे कार्य ही करके अपना जीवन यापन करते हैं। तो ये वो जनजातियां हैं जो कि इस कार्य में संलग्न है, लगी।
ये यहाँ पर कुछ क्लिप फ़ोटो के ज़रिए यहाँ इनकी गतिविधियों को दिखाया गया है और उससे पहले हम विश्व के मानचित्र में एकत्रीकरण यानी संग्रहण और आखेट के क्षेत्र देख लें तो ये अमेजन बेसिन का क्षेत्र आ गया, दक्षिण अमेरिका में अमेजन बेसिन का क्षेत्र आ गया, जहाँ बोरो जातीय समूह जो रहता है वो ये गतिविधि करता है। ये आ गया आपका अफ्रीका का कांगो जायरे बेसिन, जहाँ के रहने वाले पिग्मी जनजातीय समूह जो है वो इस प्रकार की गतिविधि करता है। और दक्षिण अफ्रीका में यहाँ पर है बुशमैन का निवास क्षेत्र, जो कि आखेट और वन उपजों का संग्रहण करता है। इसके अतिरिक्त ये जो मलाया प्रायद्वीप है, इस मलाया प्रायद्वीप में रहने वाले सेमांग जो लोग हैं वो भी इसी प्रकार के कार्यों में संलग्न है। यहाँ पर मौजूद है ये न्यू गिनी और फिलीपींस, वहाँ पर रहने वाले पपुअन्स और एटा जाति जो है वो भी इसी प्रकार के कार्य करती हैं। ये है टुंड्रा प्रदेश। टुंड्रा प्रदेश में रहने वाले एस्किमो, सेमोइड, चुकची, तुंगू, याकूत, वो सारी की सारी जनजातियाँ यहाँ रहती हैं। तो ये भी आखेट और संग्रहण का क्षेत्र है। और ये कनाडा का उत्तरी क्षेत्र, यहाँ रहने वाले एस्किमो जो हैं वो इस प्रकार के एक्टिविटीज़ करते हैं। तो ये तो विश्व मैप में उनके निवास क्षेत्र हुए। यहाँ सबसे पहले ये आप क्लिप जो है, फोटो क्लिप, इसमें आप देखिए कि कुछ जो लोग हैं वो चट्टानों के पीछे छिपे हुए और अपने धनुष बाण से जानवरों का शिकार कर रहे हैं अपने भोजन की आपूर्ति के लिए। यहाँ आप देखिए ये अफ्रीका का दृश्य है। तो अफ्रीका का के इस दृश्य में कुछ बच्चे युवा जो हैं वो चट्टानों पर बैठे हुए हैं और जंगली जानवरों का इंतज़ार कर रहे हैं उनका शिकार करने के लिए। और ये एक क्लिप दी हुई है, इस क्लिप में ये दिखाया गया है कि किस तरह से ये वन उपजों का एकत्रीकरण, फल फ्रूट एकत्रित करके ला रहे हैं। और यहाँ देखिए ये शिकार करके उस शिकार को पकड़ के ला रहे हैं, उसको एकत्रित करके ला रहे हैं। तो ये वन उपजों का एकत्रीकरण का एक क्लिप दिखाया गया है। और यहाँ आप देखिए एक क्लिप में ये दिखाया गया है कि एक हाथी का शिकार जो है ये मिलकर समूह में ये लोग कर रहे हैं। तो सर्वभक्षी होते हैं ये लोग, ये अपने भोजन में फल फ्रूट, फूल पत्तियाँ और इसके अलावा जानवरों, हर तरह के जानवर का शिकार करके उनका मांस ये खाते हैं। और इस तरफ़ जो ये दाईं तरफ़ जो क्लिप दी गई है, इसमें आप देख पा रहे हो इनके औज़ार हैं, इनके औज़ार और हथियार हैं, पत्थरों के, हड्डियों के या लकड़ी के बने होते हैं। तो आप ये देख पा रहे हो नुकीले पत्थरों से ये इस प्रकार के ये औज़ार बनाते हैं और इनसे ये शिकार करते हैं। पत्थरों और हड्डियों से ही इनके आभूषण बनते हैं और वृक्षों की छाल या जानवरों की खाल जो है वो इनके वस्त्र के रूप में काम आते हैं। और अपने आवास जो है उन आवास में भी ये पशुओं की हड्डियाँ और पेड़ों की जो टहनियाँ हैं, लकड़ियाँ हैं, उनका इस्तेमाल किया करते हैं। आजकल ये लोहे का इस्तेमाल भी अपने औज़ार में करने लग गए हैं। तो आप नीचे देखिए ये बर्छी और ये इस तरह के नुकीले ये जो हथियार इन्होंने बना रखे हैं, ये लोहे के इस्तेमाल से ये बनाई गई है। और ये इनके इस्तेमाल का एक सिलवटा जिसको हम बोलते हैं पत्थर का, जिसमें कि ये किसी चीज को तोड़ना या पीसना हो तो उसमें इस्तेमाल करते हैं। तो ये इनके औजार हैं जो कि आदिम दशाओं को दिखाते हैं, प्रारंभिक आदिम दशाओं को दिखाते हैं, उसी प्रकार के इनके औजार हैं। और इन्हीं औजारों की सहायता से ये अपना शिकार करते हैं या लकड़ी काटते हैं और उसी से अपना जीवन यापन करते हैं। तो प्रकृति के साथ पूर्णतः सामंजस्य बनाकर ये अपना जीवन यापन कर रहे हैं। प्रकृति की गोद में रहकर ये अपना जीवन यापन कर रहे हैं, लेकिन इनका भोजन जो है वो एक तो नियमित नहीं है और दूसरा शुद्ध नहीं होने की वजह से, अशुद्ध होने की वजह से इनमें बीमारियां भी ज्यादा होती हैं। जीवन इनका जो है वो जीवन काल लंबा नहीं होता। तो ये इन आदिम जातियों के बारे में कुछ इनके भोजन संग्रहण और आखेट की कुछ गतिविधि जो है, प्रारंभिक आर्थिक गतिविधि, उसके बारे में ये लेक्चर। बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है आपको ये अच्छा लगा होगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you so much.